बिसमिल्लाय रह्माने रहीम, सलामों अलेकुम दोस्तों, श्रे लेक्चर में हमने स्टार्ट किया था आपकी बुक का चेप्टर नंबर 4 और जिसके अंदर हमने ये देखा था कि हम इस चेप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करेंगे और दोस्तों, आज के लेक्चर में हम शुरू करने जा रहे हैं आपकी ICS Part 1 की बुक का चेप्टर नंबर 4 यूजिस और अप्लिकेशन और कम्प्यूटर तो दोस्तों, इस चेप्टर को आपकी बुक में शामिल करने का में मकसद है आपको मोटिवेट करना ये आखिर कम्प्यूटर में जो हम इतने दिनों से तरहां तरहां के फॉंक्शन को पढ़ रहे हैं कम्प्यूटर के, इंटरनेट के, हार्वेर, सौफ्वेर, ऑपरेटिंग सिस्टम, प्रोग्रामिंग, लेंग्विजिस और तरहां-तरहां के नेट्वरक्स को बनाना सीख रहे हैं तो ये पढ़ने का मकसद क्या है? At the end हमें इससे हासिल क्या होगा? क्या इसको पढ़ने का कोई फाइदा भी है? For example, कोई आप से पूछे, Why are you studying Computer Science? और आपने Computer Science को ही Q-Choose किया? तो अगर आप कहें कि ये तो हमारे स्लेबस का पार्ट है, इसे लिए इसे हमें पढ़ना ही है तो फ्रेंड्स ये जवाब तो किसी बोज को उतारने जैसा लग रहा है लेकिन फ्रेंड्स अगर इस चेप्टर को आप सही से पढ़नेंगे तो इस चेप्टर को मुकमल करने के बाद आपको इस सवार का बहुत अच्छे तरीके से जवाब देना आ जाएगा तो आईए वक को जाया किये बिना अपने लेक्टर का बाकाइदा आगास करते हैं कि वाई वी स्टेडी कम्प्यूटर हम कम्प्यूटर को क्यों पढ़ रहे हैं क्या इसकी वज़ा से इसने हमारी जिंदगे उपर कोई इफेक्ट और इंपक्ट भी डाला है या पिर ये कहलें कि इसको पढ़ने का आखिर फाइदा क्या है दोस्तों हम कम्प्यूटर को इसलिए पढ़ रहे हैं और कम्प्यूटर सिर्फ आपके सामने मौजूद ये बॉक्स नहीं होता बलकि हर वो डिवाइस जो आपको कैल्पूलेशन करके दे रही है इस कम्प्यूटर यानि तो फिर हम ये कह सकते हैं कि कम्प्यूटर हर जगा है आप सुबह उठते हैं अपने मुबायल में मौजूद अलाम के जरीए तो मुबायल फोन इसा कम्प्यूटर आप किचन में जाते हैं फ्रिज से ठंडा पानी पीते हैं तो फ्रिज में भी जो कूलिंग हो रही है उसके वैल्यूस को सेट करने के यह भी एक छोटी सी कल्कुलेटिंग डिवाइस मौझूद है अगर आपके घर में यह फ्रिज मौझूद ना हो तो आपको कितनी मुश्किलात को फेस करना होगा बिल्कुल ऐसे ही अगर आप माइक्रोवेब ओवन में खाना गरम करते हैं कितनी वैल्यू पर कितना ताइम पर कितना खाना गरम करना है अब सोचे कि अगर यह माइक्रोवेब ओवन ना हो तो आपको कुछ से खाने को गरम करना होगा फ्रेंट्स यह तो हो गई घरेलू बाते लेकिन अगर आप इस्टुडेंट हैं और बाहर की युनिवरस्टी से तो अब आपको वहाँ जाने की भी ज़रूरत नहीं है आपने अपने कम्प्यूटर को आउन किया और बाहर की युनिवरस्टी में होने वाली क्लासिस को जिसे वर्चुल क्लास भी कहा जाता है उन प्लासिस को घर बैटे अटेंट कर लिया अब सोचे कि अगर यह स्टीज में पढ़ने की मवाकिफ अराम करता है अब यह तो हो गई online classes की बार जो कि सिर्फ computer के जरीए ही हासिल की जा सकती है अगर आप online नहीं भी पढ़ा है और for example आपको college जाना है तो college जाने के लिए पहले आप bus stop पर जाएंगे फिर गंटो बस इसका इंतजार करेंगे लेक आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यह computer आपकी जिंदगी और असर अंदाज हो रहा है और कैसे इसने आपकी जिंदगी को बहुत ज़्यादा असान बना दिया है आपको मेहनत और मुशक्कत करने से बचा लिया है और साथ के साथ आपकी वक्त भी बचा लिया है तो friends इसके अलावा पहले आपको college का कोई assignment मिलता था तो आप घंटो उस topic को लैब रिलीज में सर्च करते थे जिसमें कई कई दिन लग जाते थे अब आपके हाथ में मौजूद computer यानि mobile phone के जरीए google पर बस topic का नाम ही लगते हैं कि उसकी पूरी biography आपके सामने होती है पहले अपने हटूत के जरीए बात करते थे जिसमें कई कई दिन लग जाते थे उन हटूत को आपके रिष्टदारों के पास पहुंचने में अब बस आप एक बटन दबाते हैं और जट से email के जरीए उनको letter पहुंच जाता है इसके साथ साथ अगर आप अपने रिष्टदारों से बात क कंप्यूटर ने यानि यह कंप्यूटर ही है जिसने हमारे दूर मौजूद रिष्टदारों को तो उनको इस तरीके से कर दिया है कि ऐसा लगता है कि हमारे साथ ही मौजूद है यानि कंप्यूटर के जरीए हम अपने रिष्टदारों से अपने अजीजों अकारिब से हेले आपको क्रॉस्टORी खरीदनी हो, कप्ड़े लेने हो, हंता के कोई फूट लेना हो, तो आपको खुद मारकेट जा कर उसको खरीदना होता था, जिसमें बहुत सा ब्थ चाहीए होता था, साथ के साथ आपको मुशक्क्त का सामना भी करना होता था, के मार्केट्स तो आप जानते हैं कि कितनी जादा भरी हुई होती हैं लोगों से लेकिन अब ऑनलाइंग शॉपिंग के जरीए ना सिर्फ घर बैटे अपने मुल्क से बलके बाहर के मुमालिक से भी चीज़ें मंगवा सकते हैं इसके अलावा अगर ऑफिस की बात की जाए कि जिवर्षेस में किस तरीकी से कारामद है तो पहले औरकल अपने रिकॉर्ड़ से करने के लिए पेपर पर उन को लिखना होता था में सब्सक्राइदा ओर निक रिकॉाइब सी चिप पर 1000 गीगाबाइस तक के डेटा को स्टोर किया जाता है यानि एक कम्प्यूटर एक रूम में जितने फाइल मौदूद होती है उन तमाम फाइल को इस छोटी सी चिप के अंदर से किया जा सकता है और यह चिप भी कहां मौदूद होती है आपके कम्प्यूटर के उनको फाइदा पहुचा रहा है इसके इनावा पहले कोई एक मुल्क में कोई चीज इन्वेंट होती थी तो उस मुल्क में मौझूद रहने वाले लोग भी उससे वाकित नहीं होते थे लेकिन अब कहीं भी कोई साइंटिफिक इंवेंशन हो एक क्लिक के जरीए सारी दुन के बड़ालत मिंटों में पता लग जाता है कि मर्ण क्या है और उसको किस तरीके से अलक करना है पहले आपको टीवी देखने के computer यानि अपने mobile phone के जरिये ये तमाम काम एक साथ कर सकते हैं तो friends अगर मैं computer के तमाम गूज़स को इस lecture के अंदर बताना चाहूँ तो ये possible नहीं है तो ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि आप computer के बगार दिन गुजारना भी मुश्किल हो गया है और एक research के मताबिक दुनिया में 90 परसनल लोग सबसे पहला काम यानि सोकर उटने के बाद जो सबसे पहला काम करते हैं वो इस mobile phone को हाथ में लेते हैं तो इस बाद से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये computer ये mobile phone किस तरीके से हमारी जिन्दग्यों पर असर अंदाज हो गए है तो friends अगर एक device जो इतने फायदे दे रहे हैं अगर आप उसको study नहीं करेंगे तो क्या आपको इसका नुक्सान नहीं होगा तो friends आईए देखते हैं कि अगर हमें computer चलाना नहीं आता अगर हम computer के पार्ट से वाकिफ नहीं है तो फिर हमें इसका क्या क्या नुक्सान हो सकता है और आप student है और आपको computer नहीं आता है यह यह कहलें कि आपको computer के बारे में मालूमात नहीं है तो friends अब जितने भी तार्वी इदारे हैं वहां assignments projects, lectures, labs सब इनी computer में मौदूर software जैसे कि Microsoft Office, Excel, Word पर बनाने होते हैं अगर आपको यह चलाना नहीं आता यह इस computer के बारे में मालूमात नहीं है तो आप दूसरे students से पीछे रह जाएंगे बलकि अब तो बहुत से इदारे ऐसे हैं जिनके अंदर electronic system भी आ गया है electronic attendance system और हता के बड़े तालीमी इदारों में तो इंतहानाद भी computer पर ही लिये जाते हैं तो friends यह तो हो गई बात as a student अब अगर आप पढ़ लेक गए computer के बगएर भी यानि अगर आप ने computer को नहीं पढ़ा लेकिन आपने कोई ना कोई division ले लिये लिये तो पढ़ने के बाद बारी आती है employment की तो friends मैं आपको यह बात बता दूँ कि अगर आपको इस computer की मालुमात नहीं है तो आपको employment नहीं मिल सकती क्योंकि जितनी भी बड़ी companies हैं जितनी भी बड़ी organizations हैं उनका records, meetings सब इनी computer के जरीए होता है तो अगर और अगर आपको computer नहीं आता तो आप इन तमाम कानों को किस तरीकी से करेंगे इसे लिए तमाम companies उन्हीं employees को hire करती हैं जिनको computer चलाना आता हो और उस पर रोज मरा के काम करने आती हो इसके इलावा हर company का अपने department के लिहाज से एक software होता है for example एक software है computer simulated chemistry lab इस software के जरीए आप multiple chemicals को आपस में बिना कर उनका resultant chemical मादून कर सकते हैं यानि अब आपको अलग-अलग chemicals को physically mix ने करने की जरूत भी नहीं है कि दोस्तों कुछ chemicals बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं जान देवा होते हैं तो इस तरीके से आपको आपका resultant chemical पता लग जाएगा और इसे ना सिर्थ आपकी हल्द का फायदा है बलकि chemicals को खरीदने की cost भी reduce हो सकती है क्योंकि chemicals को अलग-अलग खरीदने के लिए एक भारी कीमत दरकार होती है तो इस चोटे से software के जरीए आप लाको रुपों को बचा सकते हैं और लाको जानों को बचा सकते हैं तो friends ऐसे इस तरह के हजारों और लाकों software मौजूद है जो हर organization अपने कामों के लिहाद से इनको इस्तमाल कर रही है तो सोचें अगर आपको वो software इस्तमाल करना नहीं आते होंगे तो computer के अंदर मौजूद होते हैं तो आपका कितना नुक्सान होगा तो friends ये थे computer के बारे में मालुमाद कि computer किस तरीके से हमारी जिन्दगियों पर असर अंदाज हो रहा है इसका क्या impact पढ़ रहा है और friends एक बात याद रखेगा जितनी मालुमाद आपके पास computer के बारे में ज़्यादा होगी जितनी depth में आप computer को जानेंगे इसके फायदे भी आपको इतने ही मिलेंगे तो ये था कि why we study computer क्योंकि computer अब हमारी जिन्दगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा बन गया है और friends यहाँ पर हमारा लेक्चर खतम हुआ अगले लेक्चर में हम ये देखेंगे के computer किस तरीके से अलग अलग fields के अंदर इस्तमाल किया जा रहा है जिसके अंदर हम business के बारे में detail देखेंगे